Hello everyone, welcome to Study Tube. इस वीडियो में हम लोग आणविक द्रव्यमान को कैलकुलेट करना सीखेंगे। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि ग्रुप डी के लगभग हर शिफ्ट में एक ऐसा प्रश्न पूछा गया है जिसमें आणविक द्रव्यमान निकालने को कहा गया है। तो आणविक द्रव्यमान हम अलग अलग कंपाउंड को याद नहीं कर सकते हैं, रटना बहुत ही बेकार काम है और बेवकूफ़ी भी है, लेकिन आप इसे आसानी से निकालना सीख सकते हैं। कुछ हार्ड नहीं है, बहुत ही आसान है आणविक द्रव्यमान निकालना। तो आज इस वीडियो को देखिए और आप आज ही सीख जाएंगे कि कैसे कैलकुलेट करना है आणविक द्रव्यमान को। जिनका भी आगे एग्जाम है वो इस वीडियो को देख करके जाएं, क्योंकि मे बी आपके एग्जाम में जिस शिफ्ट में आप एग्जाम देंगे उसी में कहीं ये प्रश्न ना पूछ लिया जाए कि आणविक द्रव्यमान क्या होगा। आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि अगर आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप इस वीडियो को जाकर देखें, आणविक द्रव्यमान वाली वीडियो को देखने से पहले, क्योंकि इसमें मैंने बताया हुआ कि कैसे आप परमाणु द्रव्यमान को बस दो मिनट में याद हो जाएगा। दो मिनट में आप सीख जाएंगे, याद कर लेंगे। चलिए अब हम देखते हैं कि आणविक द्रव्यमान कैसे निकालते हैं। हम इन सारे मॉलिक्यूल का आणविक द्रव्यमान निकालेंगे। आणविक द्रव्यमान होता क्या है मैं आपको बता दूं। कोई भी अणु, कोई भी अणु ये किससे मिलकर बना होता है? परमाणु से मिलकर बना होता है। बहुत सारे परमाणु से मिलकर बना होता है, दो या दो से अधिक परमाणुओं से मिलकर बना होता है अणु। तो आणविक द्रव्यमान निकालने का मतलब ये होता है कि आप उस अणु में उपस्थित जितने भी परमाणु हैं सबका परमाणु द्रव्यमान निकाल लीजिए और जोड़ लीजिए, बस आणविक द्रव्यमान यही होता है। अब चलिए हम निकालना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या है, H2O। H2O में देखिए हाइड्रोजन की टोटल कितने परमाणु हैं? टोटल तीन परमाणु हैं। हाइड्रोजन के कितने परमाणु? दो परमाणु। और एक परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है? ये होता है वन। यहां देखिए तो ये हो गया वन प्लस ऑक्सीजन के कितने परमाणु? एक परमाणु, और ऑक्सीजन के एक परमाणु का द्रव्यमान होता है सोलह। ये सब के सब AMU में है क्योंकि ये एक परमाणु का द्रव्यमान है, सब के सब AMU में है। तो ये हो गया सोलह। अब बस जोड़ दीजिए, ये हो गया अट्ठारह AMU। जैसे ही मैंने बोला AMU, आप खटाक से समझ जाना कि ये एक अणु का द्रव्यमान है। अगर आपसे मोलर मास पूछ दे, यानी कि एक mole अणु का द्रव्यमान पूछ दे, तो आप AMU को हटा करके ग्राम लगा देना। एक mole का पूछे तो। अब दूसरा है कौन? कार्बन मोनोऑक्साइड। तो कार्बन का इसमें कितना परमाणु? एक परमाणु, और कार्बन के एक परमाणु का द्रव्यमान बारह, तो यहां से मैंने बारह लिख दिया। प्लस ऑक्सीजन का कितना परमाणु? एक परमाणु, और ऑक्सीजन के एक परमाणु का द्रव्यमान कितना? सोलह, तो ये हो गया सोलह। अब जोड़ दें इसको, सोलह है और ये बारह है, कितना हो जाएगा ये? अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस AMU, यानी कि एक अणु का द्रव्यमान। थर्ड नंबर देखिए कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन का कितना परमाणु? एक परमाणु, और एक परमाणु का द्रव्यमान कार्बन का बारह, प्लस ऑक्सीजन का कितना परमाणु? दो, और एक परमाणु का द्रव्यमान सोलह, तो ये कितना हो गया? ये हो गया बत्तीस, और ये चौंतीस और दस चौवालीस, चौवालीस AMU।
फोर्थ पर चलते हैं, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, इसका आज के डेट में पूछा गया है मॉलिक्यूलर मास। तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन का कितना परमाणु, दो परमाणु, एक परमाणु का मॉलिक्यूलर मास कितना, सोलह, तो ये हो जाएगा बत्तीस ए एम यू। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये परमाणु द्रव्यमान कैसे याद रहेगा, तो यही मैंने आपको बताया कि परमाणु द्रव्यमान वाला वीडियो जाकर देखें, आपको दो मिनट में सब के सब याद हो जाएगा। पांचवें नंबर पर चलते हैं, यह है अमोनिया एन एच थ्री। तो नाइट्रोजन का कितना परमाणु, एक परमाणु, और नाइट्रोजन के एक परमाणु का द्रव्यमान कितना, ये देखिए फोर्टीन, तो मैंने डाल दिया फोर्टीन प्लस हाइड्रोजन के कितना परमाणु, तीन परमाणु, और हाइड्रोजन के एक परमाणु का द्रव्यमान कितना, एक, तो ये हो गया सत्रह ए एम यू। नेक्स्ट है सी एच फोर, कार्बन का कितना परमाणु, एक परमाणु, और कार्बन के एक परमाणु का द्रव्यमान बारह, प्लस हाइड्रोजन का चार परमाणु और एक परमाणु का द्रव्यमान कितना, एक, कितना हो गया ये बारह और चार सोलह, सोलह ए एम यू. आप जल का डायरेक्ट याद रखें अठारह ए एम यू, अगर कभी आपसे डी टू ओ का बोल दें तो ये बीस ए एम यू. तो ये था वीडियो, आई होप आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। साथ में दबाएं बेल आइकन हमारे नए और लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। Thank you so much.